Be greedy when others are fearful, be fearful when others are greedy. Warren Buffett का क्वोट बहुत ही शानदार क्वोट है। यानी कि stockmarket में जब लोग ग्रीडी होते हैं, जब लोग पैसा लगाते हैं, तब आपको घबराना चाहिए, क्योंकि बेसिकली वो तब पैसा लगाते हैं जब मार्केट ऊपर जा रहा होता है, अपने पीक के पास होता है, और जब मार्केट नीचे आ रहा होता है तब वो पैसा निकालते हैं। लेकिन हमें तब ग्रीडी होना चाहिए क्योंकि हमें अच्छे-अच्छे स्टॉक्स कम दाम पे मिलते हैं, तब हमें investment भर भर कर करनी चाहिए। और बेसिकली देखा जाए तो अभी मार्केट पीक के आसपास है, तो यहाँ पर हमें अपनी investment कम करनी चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा कि investment रोक देनी चाहिए, लेकिन कम करनी चाहिए। वहाँ पर करें जहाँ पर आपको लग रहा है कि यहाँ पर ये वाला stock आउट परफॉर्म कर सकता है मार्केट को, लेकिन फुली इन्वेस्टेड होने का समय अब नहीं है। अब आपके पास कैश होना चाहिए ज़्यादा मात्रा में, यानी अगर आपके पास सौ रुपया है तो आप मार्केट में अभी फ़िलहाल सिक्सटी परसेंट के साथ ही इन्वेस्टेड रहें, फोर्टी परसेंट आप कैश में रखें, क्योंकि हो सकता है आगे आने वाले कुछ महीनों में या फिर इलेक्शंस के बाद मार्केट आपको वो भाव देगा जब आपके पास पैसे नहीं होंगे invest करने के लिए। वो अच्छे-अच्छे शेयर्स आपको उस रेट पर मिलेंगे कि आप उतावले हो जाओगे कि उसमें मैं पैसा लगाऊं, लेकिन अगर आप फुली इन्वेस्टेड होगे तब आपके पास वो मौका नहीं होगा। तो इसलिए आप अपनी समझदारी के हिसाब से ही पैसा लगाएं। तो आज की वीडियो में हम फिर से डिस्कशन करने वाले हैं तीन breakout shares. भारत में एक कहावत है कि हर मर्द की कामयाबी के पीछे एक औरत का हाथ होता है। तो आज का जो stock है वो बेसिकली लेडीज का फेवरेट stock है। गैस कर पाओगे? आपकी स्क्रीन के ऊपर उसका चार्ट है और कंपनी का नाम है ttkprestige। बेसिकली कंपनी बनाती है कुकर और होम एप्लीकेशंस बनाती है, जैसे गैस चूल्हा हो गया या जो चाय बनाने वाली केटल होती है वो बनाती है, किचन एप्लीकेशंस बनाती है कंपनी। और इसका इस्तेमाल कौन करती है? लेडीज। जो भी इस कंपनी के प्रोडक्ट इस्तेमाल करती है तो उसका हाथ आ जाएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं ttkprestige के बारे में। यहाँ से ये देखिए, यहाँ से stock गिरना स्टार्ट करता है लगभग एक हज़ार पचास के लेवल्स के आसपास से, और यहाँ पर जाकर थोड़ी सी सांस लेता है और यहाँ से रन अप स्टार्ट होता है अप ट्रेंड की तरफ। और यहाँ पर देख रहे हो वॉल्यूम्स आ रहे हैं, वॉल्यूम्स। अब ये stock भागने के लिए तैयार हो रहा है, लेकिन हो सकता है यहाँ पर कुछ समय भी व्यतीत करे यहाँ पर, उसके बाद रनअप दे। जब ये stock अपना 840 का लेवल तोड़ेगा ना, फिर किसी के हाथ नहीं आने वाला, मैं पहले बता देता हूँ। अगर हम बात करते हैं इसकी सपोर्ट की, तो सबसे पहले काम क्या करते हैं, हर बार हमारा काम होता है सबसे पहले उसकी सपोर्ट निकालने का कि कौन से ऐसे लेवल्स हैं जहां पर से इसकी खरीदारी स्टार्ट कर देनी चाहिए। तो सबसे पहला जो लेवल निकल के आ रहा है, सबसे पहली जो सपोर्ट निकल के आ रही है इमीडिएट, वो आ रही है लगभग 812 रुपए के आसपास। अगर हम मेजर सपोर्ट की बात करते हैं, अगर मार्केट में थोड़ी बहुत गिरावट आती है या फिर stock में थोड़ी सी वीकनेस आती है, तो ये stock कहाँ तक जा सकता है? तो 770 रुपए के वो लेवल्स हैं जहां पर ये stock जा सकता है। तो हमें क्या करना है, बेसिकली हमें इन्हीं लेवल्स के थोड़ी सी investment करनी है। जस्ट 10 टू 20% investment काफ़ी है इस stock में अभी के लिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अभी कंफर्मेशन नहीं हुई है। 50 और 200 movingaverage के ऊपर तो ट्रेड कर रहा है stock, लेकिन यहाँ पर goldencrossover जो हमारा फेवरेट क्रॉसओवर है वो नहीं हुआ है। तो उसके लिए क्या करना है, अगर stock नीचे आता है और यहाँ पर टाइम स्पेंड करता है तब हमें investment करनी चाहिए। हमारे पोर्टफोलियो में ये है नहीं, लेकिन आगे आने वाले समय में हम इसमें invest कर सकते हैं। अगर हमें यहाँ पर कहीं से कहीं breakout आता हुआ दिखाई देता है, अच्छे तरीके का वॉल्यूम्स आते दिखाई दे रहे हैं, हो सकता है ये यहाँ पर एक दो महीने के लिए कंसोलिडेट भी करे, तो बेस्ट ये होगा कि आप सिर्फ 10 से 20% यहाँ investment करें और मैक्सिमम investment आपने कहाँ करनी है, जहाँ पर आपकी बाइंग कंप्लीट होनी चाहिए। जब ये stock 840 का लेवल, 30 का लेवल तोड़ेगा, तब आप वहां पर investment कर सकते हो। तो इसके बाद सपोर्ट के बाद तो हमारा काम क्या होता है, इसके target निकालना। target यानी कि रेजिस्टेंस। तो इसका जो सबसे पहला रेजिस्टेंस आ रहा है वो लगभग नौ सौ रुपए के आसपास का आ रहा है। यहाँ जाके stock रुकने वाला तो है नहीं, क्योंकि बहुत ही अच्छी कंपनी है। तो यहाँ पर देखिए एक हज़ार के आसपास के लेवल्स हैं। बेसिकली ये थीम चलने वाली है आगे आने वाले। क्यों? क्योंकि आगे क्या आ रहा है, बेसिकली फेस्टिवल सीजन आ रहा है, दीपावली आ रही है। तो वहां पर क्या होता है, जो इंडस्ट्रीज हैं, जो छोटी-छोटी इंडस्ट्रीज हैं या माइक्रो कैप इंडस्ट्रीज हैं, वो किचन एप्लीकेशंस मोस्टली डिस्ट्रीब्यूट करती हैं अपनी लेबर के लिए या स्टाफ मेंबर्स के लिए, जो भी उसके एम्प्लॉयज होते हैं उनके लिए बेसिकली किचन एप्लीकेशंस या प्रेस वगैरह दी जाती है। तो वो किसके दी जाती है, वो प्रेस्टीज की मोस्टली दी जाती है, ये देखा गया है। अच्छी कंपनियां हैं जो स्मॉल कैप में भी अच्छी कंपनियां हैं, वो अच्छी कंपनी को ही प्रोडक्ट डिलीवर करती हैं। तो नेक्स्ट कंपनी के बारे में बात करते हैं। तो जो नेक्स्ट कंपनी है उसका नाम है उसका नाम है विप्रो। ये देखिए, बहुत ही नामी कंपनी है देश की, बहुत ही अच्छी कंपनी है, आईटी सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी है, मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, देख रहे हो stock ने यहाँ से छह सौ रुपये से एक तरफा गिरावट दिखाई, बहुत ज़बरदस्त गिरावट आई और stock गया 430 के आसपास। और उसके बाद क्या करता है, कभी ऊपर कभी नीचे, यानी कि यहाँ पर देखते देखते ये देखिए यहाँ से जून 2022 से लेकर के सितंबर और विप्रो यहाँ पर एक कंसोलिडेशन जोन में फंसा हुआ था। अब देखिए यहाँ पर हमारा फेवरेट क्रॉसओवर हो चुका है, ये देखिए, देख रहे हो goldencrossover 50 और 200 दोनों ही movingaverage का क्रॉसओवर हो चुका है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ पर वॉल्यूम्स देख रहे हो, यहाँ पर भर भर कर वॉल्यूम्स आ रहे हैं। ये वॉल्यूम्स पहले कहाँ थे, ये देख रहे हो, गायब थे, यहाँ पर से वॉल्यूम्स आने स्टार्ट हुए हैं। तो हो सकता है आगे आने दिनों में यहाँ पर आपको बहुत अच्छा रनअप है। और एक और बात, आईटी सेक्टर काफी पिटा हुआ सेक्टर है, पिछले एक डेढ़ साल से काफी बेकार रिटर्न दिए हैं, इवन के रिटर्न्स नेगेटिव में भी दिए हैं कुछ कंपनीज ने। तो अब हम इसकी बात करते हैं विप्रो की, तो जिसने भी भाई साहब यहाँ पर 600 के आसपास बाय किया होगा वो तो नेगेटिव रिटर्न हुआ ना, उसको तो stockmarket में रिटर्न ही दिया, कंपनी इतनी अच्छी है। तो यहाँ पर हमारी खरीदारी बनती हुई दिखाई दे रही है, हम इसमें ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं, लेकिन अभी हमारी बाइंग कंप्लीट नहीं हुई है। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं सबसे पहली सपोर्ट कहाँ से निकल के आ रही है, तो इन्हीं लेवल्स के आसपास सबसे पहली सपोर्ट निकल के आ रही है, जो कि है 430 रुपए के आसपास। अगर हम बात करते हैं मेजर सपोर्ट की, तो वो निकल के आ रही है लगभग 400 रुपए के आसपास की मेजर सपोर्ट निकल के आ रही है। अगर ये stock आपको या हमको 400 से लेकर 430 रुपए में मिलता है तो हम अपनी बाइंग भी कंप्लीट करेंगे और यहाँ पर एवरेज भी करेंगे। इसके बाद अगर हम बात करते हैं सबसे पहला रेजिस्टेंस, यानी कि हमारा सबसे पहला target क्या होने वाला है, कहाँ पर जाकर इस कंपनी को हम सेल करेंगे। तो बेसिकली कंपनी इतनी अच्छी है, हमारा दिल बेचने का तो नहीं करेगा, सेल करने का तो नहीं करेगा, लेकिन क्या करें, चार्ट हमें सबसे पहले बता देता है कि इस कंपनी में आपको निकलना बेटर होगा। सबसे पहला अगर हम रेजिस्टेंस की बात करते हैं तो वो होगा 480 रुपए के आसपास का, लेकिन यहाँ पर जाकर ये stock रुकेगा नहीं। रुकेगा कहाँ पर जाकर, यहाँ पर जाकर रुकेगा दोस्तों, 600 रुपए के आसपास जाकर रुक सकता है।
और वहां पर अगर उसके ऊपर सस्टेन करता है तो बहुत ही जल्द आपको ये stock ये वाला गैप फिल करता दिखाई देगा। तो यहाँ पर वो अल्टीमेट लेवल निकल के आ रहे हैं, लगभग छह सौ अस्सी पचासी रुपए के आसपास के वो लेवल्स हैं। तो ये stock बेसिकली हमको इन्वेस्टेड करना चाहिए इस stock में। लार्ज कैप stock है, थोड़ी धीरे भी चल सकती है, लेकिन रिटर्न तो बनेगा इसमें। IT sector की आगे आने वाली थीम बेसिकली हम जो फोकस कर रहे हैं वो कर रहे हैं IT sector, metal sector और इसके अलावा कंस्ट्रक्शन। हम पर्टिकुलरली कंस्ट्रक्शन वाली कंपनी नहीं उठा रहे, लेकिन उसके रिलेटेड जो सेक्टर्स हैं वो उठा रहे हैं, जैसे सीमेंट सेक्टर उठा रहे हैं या फिर स्टील सेक्टर उठा रहे हैं या टाइल सेक्टर उठा रहे हैं। बेसिकली कंस्ट्रक्शन सेक्टर हम इसलिए नहीं उठाते क्योंकि वहां पर कैपिटल इंसेंटिव सेक्टर है। आपको पैसा आज लगाना है और बड़ी मात्रा में लगाना है, लेकिन आपको गवर्नमेंट या फिर फ्लैट के बाद जो भी पीपल आपको पेमेंट करेंगे तो वो हो सकता है साल बाद हो, दो साल बाद हो, तीन साल बाद हो। तो ये basically capital incentive, capital consuming वाला एक किस्म का सेक्टर होता है। तो हम इसमें डायरेक्टली invest ना करके उस कंपनी में invest करते हैं जो इनके लिए रॉ मटेरियल प्रोवाइड करती है या जो इनसे रिलेटेड है। टाइल्स हो गई या प्लाईवुड की कंपनीज हो गई या सिरामिक की कंपनी हो गई, अगर हम बात करते हैं स्टील की कंपनी हो गई, तो ऐसी कंपनियों में हम investment करना बेटर समझते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं एक तीसरे stock की, तो वो निकल के आ रहा है आपकी स्क्रीन के ऊपर बगेरिया इंडस्ट्रीज। ये बेसिकली डाई के कामकाज करती है कंपनी। और अगर हम एक डिस्क्लेमर दे दें तो आप बुरा मत मानिएगा, तो हम sebi रजिस्टर्ड नहीं है दोस्तों। कृपया निवेश करने से पहले अपने financial advisor की सलाह जरूर ले लें। और यह Video सिर्फ एजुकेशन purpose के लिए बनाया जा रहा है। ये देखिए बगेरिया इंडस्ट्री का चार्ट देखिए दोस्तों, यहाँ से लगभग गिरावट स्टार्ट होती है और कंसोलिडेट करता है यहाँ पर आकर, यहाँ पर stock कंसोलिडेट करता है काफी महीनों से। और यहाँ पर देख सकते हो हमारा फेवरेट क्रॉसओवर हो चुका है 50 और 200 दोनों ही movingaverage का क्रॉसओवर। और इसके साथ साथ वॉल्यूम्स देख रहे हो, सबसे बेहतरीन वॉल्यूम्स हैं इसमें। तीनों stock हमने जो डिस्कशन किए सबसे ज्यादा वॉल्यूम्स इस stock में आ रहे हैं। बहुत ही अच्छे रिटर्न देने की काबिलियत रखता है ये stock. अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, आप देख रहे हो यहाँ पर निकल के आ रही है इसकी सबसे पहली सपोर्ट, जो कि है लगभग एक सौ बासठ रुपए के आसपास। ठीक है, अगर हम नेक्स्ट सपोर्ट की बात करते हैं, मेजर सपोर्ट की, तो वो आ रही है लगभग 200 EMA के पास, यानी कि 150 के अराउंड।
बहुत ही अच्छे लेवल्स होंगे अगर आपको ये stock इन लेवल्स के बीच में मिलता है 150 से लेकर के 160 के बीच में। तो इसका सबसे पहला target क्या होगा? तो सबसे पहला target होगा दो सौ रुपये के आसपास का। लेकिन यहाँ पर जाके रुकेगा तो नहीं, जाएगा कहाँ से? यहाँ तक लगभग ढाई सौ रुपये के आसपास ये stock जा सकता है। अगर इसके ऊपर सस्टेन करता है तो ये आपको लगभग तीन सौ बाईस रुपये के लेवल्स दिखा सकता है दोस्तों, यानी कि टू एक्स हो सकता है stock. अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लेकर इसमें भी निवेश कर सकते हैं दोस्तों। आज की वीडियो में इतना ही, जल्द हाजिर होंगे नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।